Biggest and hardest challenge for a working mother is to leave her child. Welcome to my day twelve. जब अयान सिर्फ छः महीने का था तो मुझे वापस ऑफिस ज्वाइन करना पड़ा। And I guess that was the most heart breaking moment for me कि मैंने उसका पहला वर्ड, पहला स्टेप सब मिस कर दिया। मैंने उसकी नटखट हरकतें मिस कर दी। I used to cry a lot, but सब लोग बोलते थे कि टाइम के साथ साथ सब ठीक हो जाएगा। और अयांश भी मुझे बहुत मिस करता था, लेकिन वो तब कुछ बोल नहीं पाता था। और सब लोग कहते थे कि कोई नहीं, वो सिचुएशन के साथ यूज टू हो जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। जब बच्चा बड़ा हो जाता है, मेच्योर हो जाता है, समझने लगता है सिचुएशन, तो उसको और नेसेसिटी होती है अपनी मदर की। ऑब्वियसली फादर की भी होती है, लेकिन मदर की उसको ज़्यादा नेसेसिटी होती है। हर बच्चे को माँ चाहिए होती है। वो चाहता है कि मैं भी एक नॉर्मल मदर की तरह उसको सुबह रेडी करूँ, उसको स्कूल लेके जाऊँ, उसको स्कूल से लेके आऊँ, उसके साथ एक्टिविटीज़ करूँ, उसको होमवर्क करवाऊँ। But unfortunate situation is that I can't give much time to him. और ये चीज़ें मेरे को भी कुरेदती हैं और वो उसको भी बहुत तकलीफ़ होती है। He used to complain sometimes that I am not a good mother. He is right, I am not a good mother because I am a working mother.